पेशे मुझी प्रिम्चन जी की कहानी समर यात्रा पापा भर दूद के लिए मूझ छिपाता पिरता था अज दूद और दही के दो मटके अहिराने से बटोर कर रख गया है कुमार जो घर छोड़ कर भाग जाया करता था मिट्टी के बर्तनों का अटम लगा गया है गाउं के नाई कहार सब आप ही आप दोड़े चले आ रहे हैं अगर कोई प्राणी दुखी है तो वह है नुहरी बुढ़िया वह अपनी जोपनी जोपनी के दोर पर बैठी हुई अपनी 75 साल की बुढ़ी सिकड़ी हुई आँखों से यह समारो देख रही है और पच्छता रही है कि उसके पास क्या है जिसे लेकर वह कोद़ई के दोर पर जाए और कहे मैं यह लाई हूँ वह तो दानों को मुहताज है मगर नुहरी ने अच्छे दिन भी देखे हैं एक दिन उसके पास धन जन सब कुछ था गाउं पर उसी का राजी था कोद़ई को उसने हमेशा नीचे दवाई रखा वह इस्तरी होकर भी पुरुष थी उसका पती घर में सोता था वह खेत में सोने जाती थी मामले मुकदमे की पैर भी खुदी करती थी लेना देना सब उसी के हाथों में था लेकिन सब कुछ विधाता ने हर लिया न धन रहा न जन रहे अब उनके नामों को रोने के लिए वही बाकी थी आँखों से सूजता न था कानों से सुनाई न देता था जगे से हिलना मुश्किल था किसी तरह जिंदगी के दिन पूरे कर रही थी अब चारों और से कुदई के पूछती पहुचती आज जलसा भी कुदई के द्वार पर हो रहा है नोरी को अब कौन पूछेगा या सोचकर उसका मनस्वी हिर्दै मानों किसी पत्थर से कुचल उठा हाए मगर भगवान उसे इतना अपंग ना कर दिया होता तो आज जोपड़े को लीपती, द्वार पर बाजे बजबाती कढ़ाओ चड़ा देती, पूरियां बनबाई और जब वह लोग खा चुकते तो अंजली भर रुपे उनको भेंट कर देती उसे वह दिन याद आया जब वह बूढ़े पती को लेकर यहां से बीस को महत्मा जी के दर्शन करने गई थी वह उत्साव वह सात्वी क्रेम वस्रद्धा आज उसके हिदे में आकास के मट्याले मेगों की भांती उमरने लगी कोदाई ने आकर पोपले मुह से का भाबी, आज महत्मा जी का जत्था आ रहा है तुम्हें भी कुछ देना है नोरी ने चौदरी का कटार भरी आँखों से देखा निर्दई मुझे जलाने आया है नीचा दिखाना चाहता है जैसे आकास पर चट कर बोली मुझे जो कुछ देना है वह उन्हीं को दे दूँगी क्यों तुम्हें क्यों दिखाऊं कुदरी ने मुस्करा कर खा हम किसी से कहेंगे नहीं सच कहते हैं भावी निकालो वह पुरानी हारी अब किस दिन के लिए रखे हुए हो किसी ने कुछ नहीं दिया काव की लाज कैसे रहेगी नोरी ने कठोर दीनता के भाव से कहा जले पर नमक छिड को देवर जी भगवान ने दिया होता तो तुम्हें कहना ना पड़ता इसी दौर पर एक दिन साधू संत जोगी जती हाकिम सुबा सभी आते थे मगर सब दिन बराबर नहीं जाते कोदई लज्जित हो गया उसके मुग की जुरियां मानो रेंगने लगी बोला तुम तो हसी हसी में बिगड जाती हो भावी मैंने तो इसलिए कहा था कि पीछे से तुम यह ना कहने लगो कि मुझे तो किसी ने कुछ कहा ही नहीं यह कहता हुआ वह चला गया मानो पृत्वी उन यात्रियों के स्वागत में अपने राज रतनों की वर्शा कर रही हो गाउं के सब इस्त्री पुरुष सब काम छोर छोर कर उनका विवादन करने चले एक शन में तिरंगी पता का हवा में फहराई भी दिखाई दी मानो स्वराज उन्चे आसन पर बैठा हुआ सब को आशिर बात दे रहा है इस तरिया मंगलगान करने लगी जरादिर में यात्रियों का दल साफ नजर आने लगा दो दो आदमियों की कतारे थी हर एक की देह पर खदर का कुर्ता था सिर पर गांधी टोपी बगल में थेला लटकता हुआ दोनों हाथ खाली मानो स्वराज कालिंगन करने को तयार हूँ फिर उनका कंट सुर सुनाई देने लगा उनके मरदाने गलों में एक कौमी तराना निकला रहा था गर्म गहरा दिलों में इस फूर्ती डालने वाला एक दिन वह था हम सारे जहां में फर्द थे एक दिन यह हम सा बहया कोई नहीं एक दिन वह था कि हम शान पर देते थे जान एक दिन यह हम सा बहया कोई नहीं गांवालों ने कई कदम आगे बढ़कर यात्रियों का स्वागत किया बेचारों के सिर पर धूल जमी वी थी ओट सुखे हुए चेहरे सम लाए पर आँखों में जैसे आजाती की जोती चमक रही थी इस तरियां गा रही थी बालक उचल रहे थी और पुरुष अपने अंगोचों से यात्रियों की हवा कर रहे थे इस समारों में नुहरी की और किसी ने ध्यान न गया वो अपनी लाठियां पकड़े सब के पीछे सजीव आशिरवाद बनी खड़ी थी उसकी आँखें डबडबाए भी थी मुह से गौरब की ऐसी जलक आ रही थी मानो वह कोई रानी है मानो ये सारा गाउं उसका है वे सभी युबक उसके बालक हैं अपने मन में उसने ऐसी शक्ती ऐसे विकास ऐसे उत्थान कानभब कभी न किया सहसा उसने लाठी फेंग दिया और भीर को चीरती वी यात्रियों के सामने आख खड़ी वी जैसे लाठी के साथ ही उसने बढ़ापे और दुख के बोज को फेंग दिया हो वह एक पल अनुरक्त आखों से आजादी के शैनिकों की और ताक्ती रही मानो उनकी शक्ती को अपने अंदर भर रही हो तब वह नाचने लगी इस तरह नाचने लगी जैसी कोई सुन्दर नवियोवना प्रेम और उल्लास के मद्द से विवल होकर नाचे लोग दो दो चार चार कदम पीछे हट गए छोटा सा आंगन बन गया और उस आंगन में वह बुड़िया अपना अतित नित कोशल दिखाने लगी इस अलौकिक आनंद के रेले में वह अपना सारा दुख और संताब भूल गई उसके जीर्ण अंगों में जहां सदा वायू को प्रकोप रहता था वहां ना जाने इतनी चपलता इतनी लचक इतनी फूरती कहां से आ गए पहले कुछ देर तो लोग मजाक से उसकी और ताकते रहे जैसे बालत बंदर का नाज देखते हैं फिर अनुराक के इस पावन प्रवाह ने सभी को मतवाला कर दिया उन्हें ऐसा जान पड़ा कि सारे प्रकृती एक विराट ब्याफक निरती की गोद में खेल रही है कोदई ने कहा बस करो भावी बस करो नौरी ने थिरकते वे कहा खड़े क्यों हो आओ न जरा देखूं कैसा नाचते हो कोदई बोले अब बुढ़ापे में क्या नाचो नोरी ने रूपकर कहा क्या तुम आज भी बुढ़े हो मेरा बुढ़ापा तो जैसे भाग गया इन वीरों को देखकर भी तुमारी चाती नहीं फूलती हमारा ही दुख दर्ध हरने के लिए तो इन्होंने यह परंटाना है इनी हाथों से हाकिमों की बेगार बजाई है इनी कानों से उनकी गालियां और घुड़कियां सुनी है अब तो उस जोर जुलुम का नाच होगा हम और तुम क्या भी बुढ़े होने जोगते हमें पेट की आग ने जलाया है बोलो इमान से यहां इतने आदमी है किसी ने इधर चा महिने से पेट भर रोटी खाई है घी किसी को सुंगने मिला है कभी नीन भर सोए हो जिस खेट का लगान तीन रुपे देते थे अब उसी के नो दस देते हो क्या धरती सोना उगलेगी काम करते करते छाती फट गई हम ही है कि इतना सह कर जीते हैं दूसरा होता तो या तो मार डालता या मर जाता धन्य है महात्मा और उनके चेले की तीनों का दुख समझते हैं उनके उधार का जतन करते हैं और तो सभी हमें पीसकर हमारा रक्त निकालना चाहते हैं यात्रियों के चेहरे चमक उठे हृदे खिल उठे प्रेम की डूबी वी ध्वनी निकली एक दिन था कि पारस थी यहां के सरजमीन एक दिन यह है कि यो बे दस्तोपा कोई नहीं कोदई के दोर पर मशालें जल रही थी कई गाउं के आदमी जमा हो गए थे यात्रियों के भोजन कर लेने के बाद सवा सुरूवी दल के नायक ने खड़े होकर कहा भाईयों आपने आज हम लोगों का जो आदर सत्कार किया उसमें हमें यह आशा हो रही है कि हमारी बेड़ियां जल्दी कट जाएंगी मैंने पूरा पर पश्चिम के बहुत से देशों को देखा है और मैं तजर्बे से कहता हूं कि आप में जो सरलता और इमानदारी जो स्रम और धर्म बुद्धी है वो संसार के और किसी देश में नहीं है मैं तो यही कहूंगा कि आप मनुष्य नहीं देपता है आपको भोग बिलास से मतलब नहीं नशा पानी से मतलब नहीं अपना काम करना और अपनी दशा पर संतोस रखना यह आपका आदर्श है लेकिन आपका यही देवत तो है आपका यही सिधापन आपके हक में घातक हो रहा है बुरा ना मानियेगा आप लोग इस संसार में रहने योग नहीं आपको तो स्वर्ग में कोई अस्थान पाना चाहिए था खेंतों का लागान बरसाती नाले की तरफ बढ़ता जाता आप चूं तक नहीं करते अमले और अहलकार आपको नोचते रहते हैं आप जवान नहीं हिलाते हैं इसका यह नतीजा हो रहा है कि आप आपको लोग दोनों हाथों लूट रहे हैं पर आपको खबर नहीं आपके हाथों से सभी रोजगार चिनते जाते हैं आपका सर्वनास हो रहा है पर आप आखे खोल कर नहीं देखते है पहले लाकों भाई सूत कात कर कपरे बुनकर गजर करतेे थे अब सब कपडा भी देश से आता है पहले लाकों आदमी यहीं नमक बनाते थे अब नमक बाहर से आता है यहां नमक बनाना जूर्म है आपके देश में इतना नमक है कि सारे संसार का 200 साल तक उससे काम चल सकता है पर आप साथ कड़ो रुपे सिर्फ नमक के लिए देते हैं आपके उस्रों में जीलों में नमक भरा पड़ा है आप उसे चू नहीं सकते शायद कुछ दिनों में आपके कुवों पर भी मस्भूल लग जाए क्या आप अभी या नियास आते रहेंगे एक आवाज आईए हम किस लायक हैं नायक यही तो आपका ब्रह्म है आप ही की गर्दन पर इतना बड़ा राजित हमा हुआ है आप ही इन बड़ी बड़ी फोजों इन बड़े बड़े अपसरों के मालिक हैं मगर फिर भी आप भूखे मरते हैं अनियास आते हैं इसलिए कि आपको अपनी शक्ती का ग्यान नहीं यह समझ लिजिए कि संसार में जो आदमी अपनी रक्षा नहीं कर सकता वो सदैफ सुार्थी और अनियाई आदमियों का शिकार बना रहेगा अज संसार का सबसे बड़ा आदमी अपने प्राणों की बाजी खेल रहा है हजारों जवान अपनी हतेली पर जान लिए आपके दुखों का अंत करने के लिए तयार है जो लोग आपको असायाय समझ कर दोनों हाथों से आपको लूट रहे है वो कब चाहेंगे कि उनका शिकार उनके मूझ से चिन जाए वे आपके इन सिपाहियों के साथ जितनी सकतियां कर रहे हैं कर सकते हैं कर रहे हैं मगर हम लोग सब कुछ कर सहने को तयार है अब सोचिए कि आप हमारी कुछ मदद करेंगे मर्दों की तरह निकल कर अपने कौन नयाय से बचाएंगे या कायरों की तरह बैठे हुए तकदीर को कोशते रहेंगे ऐसा अफसर फिर शायद कभी ना है अगर इस वक्त चुके तो फिर हमेशा हाथ मलते रहेगा हम नयाय और सत्ति के लिए लड़ रहे हैं इसलिए नयाय और सत्ति ही के हत्यारों से हमें लड़ना है हमें ऐसे वीरों की जरुवत है जो हिंसा और क्रोध को दिल से निकाल डाले और इस शोर पर अटल विश्वास रखकर धर्म के लिए सब कुछ जिले बोलिए आप क्या मदद कर सकते हैं कोई आगे नहीं भड़ता सन्नाटा चाया रहता है एक आएक शोर मचा पुलीस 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 आ गई पुलीस का दरोगा कांस्टेवलो के एक दल के साथ आकर सामने खड़ा हो गया लोगोंने सैमी भी आँकों और धड़कते हुए दिलों से उनकी और देखा और छिपने के लिए बिल खोजने लगे दारगवाद जी ने हुक्म दिया मार कर भगा दो इन बदमाशों को कांस्टेवलों ने अपने डंडे समाले मगर इससे पहले कि वे किसी पर हाथ चलाए सभी लोग हुर हो गए कोई धर से भागा कोई धर से भगदर मच गई दस मिनट में वहाँ गाउं का एक आदमी भी ने रहा हाँ नायक अपने अस्थान पर अब भी खड़ा था और जथा उसके पीछे बैठा हुआ था केबल कोदई चोड़ी नायक के समीब बैठे हुए थिर आँखों से भूमी की और ताक रहे थे दरोगा ने कोदई की और कठोर आँखों से देख कर कहा क्यों रहे कोदईया तुने इन बदमाशों को क्यों ठराया है हाँ कोदईय ने लाल लाल आखों से दरगों की और देखा और जहर की तरह गुस्चे को पी गए आज अगर उनके सिर गिरस्ती का बखेरा ना होता लेना देना ना होता तो वह भी इसका मुहतोर जवाब देते जिस गिरस्ती पर उन्होंने अपने जीवन के पचास साल होम कर दिये वह इस समय एक विशेले शर्व की भाती उनकी आत्मा में लिप्टी हुई थी कोदईय ने अभी कोई जवाब ना दिया था कि नोहरी पीछे से आकर बोली क्या लाल पगड़ी बांद कर तुमारी जीव एट गई है कोदई क्या तुमारे गुलाम है कि कोदईया कोदईया कर रहे हो हमारा ही पैसा खाते हो और हमी को आँखें दिखाते हो तुम्हें लाज नहीं आती नोहरी इस वक्त दोपारी की धूप की तरह काप रही थे दारोगा एक छण के लिए नाटे में आ गया फिर कुछ सोचकर औरत के मुह लगना अपनी शान के खिलाब समझकर कोदईय से बोला यह कौन सैतान का खाला है कोदईया का खौफ ना होता तो इसकी जुबान तालू से कीच लेता बुढ़िया लाठी टेकर दरोगा के और गुमती वे बोली क्यों खुदा की दुहाई देकर खुदा को बदनाम करते हो तुम्हारे खुदा तो तुम्हारे अफसर है जिनकी तुम जूतिया चाड़ते हो तुमें तो चाहिए था कि डूम मरते चुलू भर पानी में जानते हो यह लोग जो यहां आए हैं कौन है यह वह लोग हैं जो हम गरीबों के लिए अपनी जान तक होमने को तयार है तुम उन्हें बदमाश कहते हो तुम जो गूस के रुपे खाते हो जुआ खिलाते हो चोरियां करबाते हो डाके डलबाते हो भले आदमें को फसा कर मुठियां गरम करते हो और अपने देवताओं की जूतियों पर नाकर गरते हो तुम इन्हें बदमाश कहते हो नोरी की तिक्षन बाते सुनकर बहुत से लोग जो इदर दर दबग गए थे फिर जमा हो गए दरोगा ने देखा भीर बढ़ती जाते हो तो अपना हंटर लेकर उन पर पिल पड़े लोग फिर तितर बितर हो गए एक हंटर नोरी पर भी पड़ा उसे ऐसा मालुम हुआ कि कोई चिनगारी सारी पीट पर दोड़ गई उसकी आँखों तले अंधेरा चागया पर अपनी बचीवी शक्ती को एकत्र करके उचे स्वर में बोली लड़कों क्यों भागते हो क्या नेवता खाने आई थे यहां कोई नाच तमासा हो रहा था तुम्हारे इसी लेडी पन ने इन सबों को शेर बना रखा है कब तक यह मारधार गाली गुपता सहती रहोगी एक सिपाही ने बुड़िया की गर्दन पकड़कर जोर से धका दिया बुड़िया दो तिन कदम पर अंधे मुह गिरा चाहती थी कि कोदई ने लपकर उसे सम्हाल लिया और बोला क्या एक दुखिया पर गुसा दिखाते हो यारों क्या गुलामी ने तुम्हे नामर्द भी बना दिया है औरतों पर बुड़ों पर निहत्थों पर वार करते हुआ मर्दों का काम नहीं नोहरी ने जमीन पर पड़े पड़े काम मर्द होते तो गुलाम ही क्यों होते भगवान आदमी इतनी निर्दई भी हो सकता है भला अंग्रेज इस तरह बेदर्दी करे तो एक बात है उसका राज है तुम तो उसके चाकर हो तुमें राज तो न मिलेगा मगर राण माण में ही खुस इन्हें कोई तलब देता जाए अमन में खलल डालते हो नायक अगर तुम्हें उनकी हालत बताना उनके अमन में खलल डालना है तो बेशक हम उनके अमन में खलल डाल रहे हैं भागने बालों के कदम एक वर फिर रुख गए कोदई ने उनकी और निराश आखों से देखकर कापते हुए स्वर में कहा भाईय लोग क्या हमारी फरियात सुनेंगे कभी नहीं आज अगर हम लोग मार डाले जाएं तो भी कुछ न होगा यह हमारी इज्जत और आप रूप थूड़ी है इस जिंदगी पर समुह इस तिर भाव में खड़ा हो गया जैसे बैता हुआ पानी मेर से रुख जाए भैका धुआ जो लोगों के हिर्दे पर छागया एका एक खट गया उनके चेहरे कठोर हो गया दारोगा ने उनके तीवर देखे तो तुरंत घोड़े पर सवार हो गया और कोदई को गिराफतार करने का हुक्म दिया दो सिपाहियों ने बढ़कर कोदई की बहां पकड़ ली कोदई ने क कहा घबडाते के हो मैं कहीं भागूंगा नहीं चलो कहा चलने हो जो ही कोदई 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 दोनों सिपाहियों के साथ चला उसके दोनों जवान बेटे कई आदमियों के साथ सिपाहियों की और लबके की कोदई को उनके हाथों से चीन ले सबी आदमी विकट आबेस में आ देखा अब जान बस्ती नजर नहीं आती नम्रता से बोला नायक साहब यह लोग फसाद परामादा है इसका नतिजा अच्छा ना होगा नायक ने कहा नहीं जब तक हम में से एक आदमी भी यहां रहेगा आपके उपर कोई हाथ ना उठा सकेगा आपसे हमारी कोई दुश्मनी नहीं है हम और आप दोनों एक ही पैरों के तले दबे हुए हैं यह हमारी बदनसीबी है कि हम आप दो विरोधी दलों में खड़े हैं यह कहते वे नायक ने गाहँवालों को समझाया भाईयों मैं आपसे कह चुका हूँ यह नियाय और धर्म की लड़ाई है और हमें नियाय से नहीं लड़ना है हमें तो किसी से भी नहीं लड़ना है दरोगा की जगे कोई अंग्रेज होता तो भी हम उसकी इतनी ही रक्षा करते दरोगा ने कोदई चौधरी को गिरफतार किया मैं इसे चौधरी का सवभाग की समस्ता हूँ धन्य है वे लोग जो आजादी की कोदई ने जवाब दिया राम राम बाईयों राम राम डटे रहना मैदान में घबराने की कोई बात नहीं भगवान सब का मालिक है दोनों लड़के आँखों में आसू बर कर आया और कातरस्वर में बोले हमें क्या कहे जाते हो दादा कोदई ने उन्हें बड़ाबा देते का भगवान का भरोसा मत छोड़ना और वह करना जो मर्दों को करना चाहिए वह सारी बुराईयों की जड़ है इसे मन से निकाल डालो फिर तुम्हारा कोई कुछ नहीं कर सकता सत्य की कभी हार नहीं होती आज पुलिस चिपाईयों के बीच में कोदई को निर्वैता का जैस अन्भव हो रहा था वैसा पहले कभी नहुआ था जेल और फासी उसके लिए आज भाई की वस्तू नहीं गौरव की वस्तू हो गई थी सत्य का प्रत्यक्ष रूप आज उसने पहली बार देखा मानौ वह कवच की भाति उसकी रक्षा कर रहा हो गाउंवालों के लिए कोद पहुरी ने चिला कर कहा अब सब जने खड़े क्यों पस्ता रहे हो देख लिए अपनी दुरदसा या भी कुछ बाकी है आज तुमने देख लिया ना कि हमारे उपर कानौन से नहीं लाठी से राज हो रहा है आज हम इतने बेशरम है इतनी दुरदसा होने पर भी कुछ नही बोलते हम इतने स्वारती इतने कायरना होते तो उनकी मजाल थी कि हमें कोड़ों से पीटते जब तक तुम गुलाम बने रहोगे उनकी सेवा टहल करते रहोगे तुम्हें भूसा कर मिलता रहेगा लेकिन जिस दिन तुमने कंधा टेड़ा किया उसी दिन मार पढ़ने लगी कर तक मुर्दों की तरह पढ़े गिद्धों को अपने आपको नुचबाते रहोगे अब दिखा दो की तुम भी जिते जाकते हो और तुमें भी अपने इज्यत आबरू का कुछ खयाल है जब इज्यत आबरू ही न रही होगी तो क्या करोगे खेती बारी करके धर्म कमाकर जी कर ही क्या करोगे, क्या इसलिए जी रहे हो कि तुम्हारे बाल बच्चे इसी तरह लातें खातें जाएं और इसी तरह कुछले जाएं, छोड़ो यह कायरता, आखिर एक दिन खाट पर पड़े पड़े मर जाओगे, क्यों ने इस धरम की लड़ाई में आकर बीरों की तरह म हूँ उधर, खेती बारी गंगा देखेगा, गंगा उसका छोटा बाई था, बोला, भाईया तुम यह अन्याय करते हो, मेरे रहते तुम नहीं जा सकते, तुम रहोगे तो गिरस्ती संभालोगे, मुझसे तो कुछ ना होगा, मुझे जाने दो, मैकू इसे काकी पर छोड़ पहने दो, मरती दाई राज मिला है, तो कुछ तो कमा लूँ, गंगा हस्ता हुआ बोला, मैं तुमें गूस दूँगा काकी, अब की बार बाजार जाओंगा, तो तुम्हारे लिए पूरवी तमाकू का पत्ता लाओंगा, नोरी तो बस तेरी ही जीत है, तु ही जाना, मैं क लादा को कहला भेजना कि मैं जाता हूँ, एक आदमी ने कहा, मेरा भी नाम लिख लो भाई, सेवा राम, सबने जैगोस किया, सेवा राम आकर नायक के पास खड़ा हो गया, दूसरी आवाज आई, मेरा नाम लिख लो भजन सिंग, सबने जैगोस किया, भजन सिंग जाकर न तुरंती तीसरी आवाज आई मेरा नाम लिखो गूरे यह गाउं का चोकिदार था लोगों ने सिर उठा उठा कर उसे देखा सहसा किछी को विश्वास ना आता था कि गूरे अपना नाम लिखाएगा वजन सिंग ने हसते वे पूछा तुम्हें क्या हुआ गूरे गूरे ने मालूम होता है हमको लूट-लूट कर घर भर लिया है क्यों काले खां गंभीर स्वर में बोला क्या जो आदमी भटकता रहता है उसे कभी सीधे रास्ते पर ना आने दोगे भाई जब तक जिसका नमक खाता था उसका हुकम बजाता था तुमको लूट-लूट कर उसका घर भर अब मालूम हुआ कि मैं बड़े भारी मुगालते में पड़ा हुआ था तुम सब भाईयों को मैंने बहुत सताया अब मुझे माफी दो पाचो रंगरूट एक दूसरे स्लिपरते थे उचलते थे चीकते थे मानों उन्होंने सचमुष स्वराज पालिया और वास्तम में उन्ह नायक ने उन सेवकों को संबोधित करके कहा मित्रों आप आज आजादी के सिपाहियों में आ मिले इस पर मैं आपको बदाई देता हूँ आपको मालूम है हम किस तरह लड़ाई करने जा रहे हैं आपके उपर तरह तरह की सक्तियां की जाएंगी मगर याद रखिए जिस तर आज आपने मुह और लोब का त्याग कर दिया है उसी तरह हिंसा और क्रोध का भी त्याग कर दीजिए हम धर्म संगराम में जा रहे हैं हमें धर्म के रास्ते पर जमा रहना होगा आप इसके लिए तयार हैं पाजों ने एक स्वर में का तयार हैं नायक ने आशिरवाद दि जैसे उमंग घुली वी थी समीर के हलकेल के जोकों में परकाश की हलकेल की किर्नों में उमंग सनी वी थी लोग जैसे दीवाने हो गए थे मानो आजादी की देवी उन्हें अपनी और बुला रही हो वही केत खलियान बाग बगीचे हैं वही इस्तरी पुरूशें पर आज क कई हजार आदमियों का जमा हो गया था जब सत्या ग्रहियों का दल निकला तो लोगों की मस्तानी आवाजों से आकाश गुझ उठा नए सेनिकों की विदाई उनकी रमनियों का कातर धैरिय माता पिता का आदर गर्व सेनिकों के परित्याक का द्रिश्ची लोगों को मस्त क खड़ी हो गई मैं कुने का का की हमें आशिरवाद दो नोरी मैं तुम्हारे साथ चलती हूं बेटा कितना आशिरवाद लोगे कई आदमियों ने एक स्वर में खा का की तुम चली जाओगी ति यहां कौन रहेगा नोरी ने सुब कामना भरे स्वर में का वहिया जाने के तो अ मेरी उकुत बन जाएगी भगवान करे तुम लोगों के सुधी न आए और मैं अपनी जिन्दगी में तुम्हारा सुख देख लूँ यह कहते वे नुहरी ने सबको आशिरवाद दिया और नायक के पास जाकर खड़ी हो गई लोग खड़े देख रहते और जथा गाता हुआ एक दिन यह है कि हमसा बिहाया कोई नहीं नुहरी के पाउं जमीन पढ़ना पड़ते थे मानों विमान पर बैटीवी स्वर्ग जा रही हो तो यह आप सुन रहते मुंसी प्रेम चंजी की कहानी समर यात्रा रेनु की आवाज में ऐसी अनुकी रचनाव को सुनने के लिए मे करें